हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टैंडर्ड नाइन का practice set 4.3 देख रहे हैं। इसमें हमारा first question, construct triangle P Q R in which angle Q equal to 70 degree, angle R equal to 80 degree and P Q plus Q R plus P R equal to 9.5 centimetre. तो ये क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है? ट्रायंगल के एंगल में से दो एंगल दिए गए हैं और ट्रायंगल की तीनों साइड की एडिशन दी है यहाँ पे 9.5 सेंटीमीटर और हमें ट्रायंगल पी क्यू आर कंस्ट्रक्ट करना है। तो इस टाइप की इंफॉर्मेशन अगर दी रहती है, हमें ट्रायंगल पी क्यू आर कंस्ट्रक्ट करना है, तो पहले हमें बेस लाइन ड्रॉ करनी होगी। तो देखो वो बेस लाइन कितनी लेनी है हमें, 9.5 सेंटीमीटर। तो हम पहले बेस लाइन ड्रॉ करेंगे। पहले मैं रफ फिगर ड्रॉ कर लेती हूँ। सपोज ये हो गई बेस लाइन हमारी 9.5 सेंटीमीटर। सपोज ये हमारा बेस लाइन के स्टार्टिंग और एंड पॉइंट जो है, ये दोनों पॉइंट हमें पी क्यू आर पॉइंट नहीं लेबल करने, उनसे अलग अल्फ़ाबेट लेकर पॉइंट लेबल करने हैं। तो मैं सपोज ये, ये क्यू डैश और ये आर डैश लेकर लेबल कर लेती हूँ। क्यों ये क्यू डैश और आर डैश लिया है? सपोज हमारा ट्रायंगल अगर ऐसा आता है, ये हमारा पी पॉइंट, ये क्यू पॉइंट और ये आर पॉइंट, ओके, इसके बीच में हमारा ट्रायंगल आने वाला है। तो क्यू डैश जो पॉइंट है उसकी साइड में क्या रहेगा, क्यू पॉइंट रहेगा हमारा ट्रायंगल का, और आर डैश के साइड में जो पॉइंट रहेगा यहाँ पे ट्रायंगल का, वो क्या रहेगा, आर पॉइंट रहेगा। अभी, अभी हमें एंगल क्यू 70 डिग्री लेना है, अभी एंगल आर 80 डिग्री लेना है, ओके। अभी देखो हमें ये बेस लाइन ड्रॉ करने के बाद आपको फेयर फिगर में कैसे करना है, ये क्यू एंगल आपको 35 डिग्री लेना है। क्यू एंगल आपको 35 डिग्री क्यों लेना है, क्यू डैश पॉइंट के साइड में आपका क्यू एंगल आने वाला है और वो 70 डिग्री है, इसलिए है 70 डिग्री का हाफ 35 आता है, इसलिए आपको क्यू डैश ये एंगल आपको 35 डिग्री लेना है, ओके। और आर डैश के साइड में आपका आर पॉइंट आने वाला है, तो आर एंगल आपका 80 डिग्री है, इसलिए आर डैश आपको कितना लेना है, उसका हाफ 40 डिग्री एंगल ले लेना है, ओके। सपोज हमारा क्यू एंगल ऐसा आ गया, ओके, और आर एंगल ऐसा आ गया, ये हमारा 40 डिग्री और ये 35 डिग्री। क्यू डैश के साइड में क्यू पॉइंट आने वाला है हमारा और आर डैश के साइड में आर पॉइंट आने वाला है, इसीलिए आर डैश हमने 40 लिया, आर का हाफ 40 डिग्री और क्यू डैश 35 लिया क्योंकि क्यू 70 डिग्री है, उसका हाफ हमने ले लिया, ओके। अभी बेस लाइन ड्रॉ हो गई, ये दोनों एंगल भी ड्रॉ हो गए, दिए गए एंगल के हाफ एंगल भी ड्रॉ हो गए, ये दोनों। अभी ये दोनों एंगल जहाँ पे मीट हो रहे हैं वो पॉइंट आएगा हमारा एंगल का point Q point. P Q R जो ट्रायंगल है उसका ये पी पॉइंट हम यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, पी पॉइंट मिलने के बाद आपको क्यू डैश पी ये जो सेगमेंट है इस सेगमेंट पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। उसके बाद पी आर डैश जो सेगमेंट है उस पर भी परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। सपोज हमारा परपेंडिकुलर ऐसा आ जाएगा और यहाँ पे भी ऐसा परपेंडिकुलर आ जाएगा। सपोज हाँ, मैं क्योंकि रफ फिगर ड्रॉ कर रही हूँ यहाँ पे। ओके, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ होने के बाद ये परपेंडिकुलर इस बेस लाइन को जहाँ पे टच हो रहा है वो आएगा हमारा क्यू पॉइंट। ये क्यू डैश है तो ये हमारा क्यू पॉइंट आएगा। और ये परपेंडिकुलर इस बेस लाइन पर, ये परपेंडिकुलर इस बेस लाइन को जहाँ पे टच हो रहा है ना वो आएगा हमारा आर पॉइंट। और ये पी क्यू और पी आर ये पॉइंट जोड़ लेने के बाद हमें यहाँ पे पी क्यू आर ये ट्रायंगल फॉर्म हो जाएगा। ओके, ऐसा करना है हमारे ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट। अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स, है ना इजी? बहुत इजी कंस्ट्रक्शन है। और ये पॉइंट जोड़ लेने के बाद ये एंगल हमें 70 डिग्री और ये एंगल हमें 80 डिग्री मिल जाएगा। ओके, तो हम फेयर फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। चलो अभी हम बेस लाइन लेते हैं 9.5 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमारे बेस लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट और ये 9 के बाद 5 नंबर की जो लाइन है वहाँ पर 9.5 सेंटीमीटर डिस्टेंस आ जाएगा। अभी मैं ये दोनों पॉइंट जोड़ लेती हूँ तो ये हो जाएगा 9.5 सेंटीमीटर डिस्टेंस। ये हमने Q, Q dash point consider किया है तो यहाँ पे मैं क्यू डैश या आर डैश कंसिडर किया है तो ये आर डैश पॉइंट आ गया हमारा बेस लाइन का। ओके, अभी हमें क्यू डैश पॉइंट पर 35 डिग्री एंगल लेना है तो हम प्रोटेक्टर की हेल्प से 35 डिग्री ले लेते हैं। इस पॉइंट पे हमें 35 डिग्री लेना है और बेस लाइन इस साइड पर है तो हम इसी साइड से एंगल मेजरमेंट स्टार्ट करेंगे। हमें कितना लेना है, 35, 30 यहाँ पे है, 35, 30 के बाद 5 नंबर की जो स्मॉल लाइन है वहाँ पे 35 डिग्री। ओके, अभी यहाँ पे आर डैश पॉइंट पे हमें 40 डिग्री एंगल लेना है तो मैं यहाँ पे ऐसा ले लेती हूँ और बेस लाइन इस साइड में है तो हम एंगल इस साइड में मेजरमेंट करेंगे। हमें कितना लेना है, 40 डिग्री, तो मैं यहाँ पे 40 डिग्री का वहाँ पॉइंट दे देती हूँ। ओके, अभी क्यू डैश और ये एंगल का जो पॉइंट दिया है वो ज्वाइन कर लेती हूँ।
ओके, और ये आर डैश और 40 डिग्री एंगल का जो पॉइंट है वो ज्वाइन कर लेती हूँ। तो हमें क्यू डैश 35 और आर डैश 40 डिग्री एंगल मिल जाएगा। 35 डिग्री और ये 40 डिग्री, ये हमारा पी पॉइंट। दोनों एंगल का जो पॉइंट यहाँ पे मिल रहा है ना हमें, ये हमारा पी पॉइंट हो गया। अभी क्यू डैश पी लाइन पे हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, तो इस सेगमेंट पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है तो इस सेगमेंट का हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस हमें कंपास में ले लेना है। ओके, पहले ये दोनों जो है दोनों के टिप सेम डिस्टेंस पर पेंसिल आपको फिक्स कर लेनी है। देखो ये दोनों सेम डिस्टेंस सेम डिस्टेंस पे ले लिए मैंने। अभी इस सेगमेंट का हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस भी ले लिया। ओके, हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस दिख रहा है ना। अभी क्यू पॉइंट पर रखकर दोनों साइड में आर्क लगानी है और पी पॉइंट पर रखकर भी दोनों साइड में आर्क लगा लेनी है। ये आर्क इंटरसेक्ट नहीं हो रहे हैं तो मैं फिर से क्यू पॉइंट पे कंपास का टिप रखकर ये आर्क यहाँ पे इंटरसेक्ट कर लिए। अभी दोनों आर्क के इंटरसेक्टिंग पॉइंट हमें जोड़ लेने हैं। परपेंडिकुलर इस बेस लाइन को जहाँ पे टच हो रही है ना, वो पॉइंट हमारा क्यू पॉइंट। ओके, ये क्यू पॉइंट। इस सेगमेंट का भी हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस हो गया है। ओके, मैं अभी आर पॉइंट पे कंपास का टिप रखकर दोनों साइड में आर्क ड्रॉ कर लेती हूँ। उसके बाद पी पॉइंट पर कंपास का टिप रखकर दोनों साइड में आर्क लगा ली मैंने। आर्क मीट नहीं हो रहे थे इसलिए फिर से ड्रॉ कर लिए। ओके, अभी दोनों आर्क के इंटरसेक्टिंग पॉइंट ज्वाइन कर लेना है। तो हमें ये यहाँ पे आर पॉइंट मिल गया। ओके, मैं क्यू और आर पॉइंट अंदर ही लेबल कर लेती हूँ क्योंकि नीचे जो डिस्टेंस है वो वहीं पे है, आपको अच्छे से आइडेंटिफाई हो सके इसलिए मैं ये क्यू पॉइंट ले लेती हूँ। क्यू और ये हमारा आर पॉइंट। अभी हमें पी क्यू और पी आर ये सेगमेंट ज्वाइन कर लेनी है।
ये सेगमेंट ज्वाइन हो गई, उसके बाद ये पी आर सेगमेंट भी, और ये एंगल हमारा 70 डिग्री और ये एंगल हमारा 80 डिग्री मिल गया। ओके, सो है ना इजी स्टूडेंट्स। क्यू पॉइंट आपका 70 डिग्री और आर पॉइंट आपका 80 डिग्री आ रहा है, नहीं आप मेजर करके कंफर्म कर सकते हो। तो देखो अभी देखो ये करेक्ट आपका 70 डिग्री डिस्टेंस दिख रहा है, देखो ये 70 डिग्री। ओके, अभी यही पॉइंट आपको आर पॉइंट पे रखना है। यहाँ पे नीचे ये जो लाइन है इसी लाइन पे परफेक्ट ये लाइन मैच हो रही है। ओके, तो आपका ये डिस्टेंस 80 डिग्री हो गया, दोनों एंगल करेक्ट है, आपका ट्रायंगल कंस्ट्रक्शन भी सही है। ओके, क्वेश्चन सेकेंड है construct triangle X Y Z in which angle Y equal to 58 degree, angle X equal to 46 degree and perimeter of triangle is 10.5 centimetre. Triangle की साइड की एडिशन ही रहती है पेरीमीटर। ओके, अभी देखो ये दिए गए इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ फिर रफ फिगर ड्रॉ कर ली है। ओके, एंगल वाई और एक्स दिया है इसलिए ये वाई पॉइंट और ये एक्स पॉइंट आएगा। ओके, ये वाई और एक्स पॉइंट, और वाई के साइड में वाई पॉइंट ले लिया है, एक्स के साइड में मैंने एक्स डैश पॉइंट ले लिया, ये हमारा एक्स डैश पॉइंट और ये वाई डैश पॉइंट, और ये दोनों एंगल ड्रॉ करने के बाद ये जेड पॉइंट हमें मिल जाएगा। जो एक्स 46 डिग्री दिया है उसका हाफ ये 23 डिग्री एक्स डैश ये एंगल ले लेना है, और वाई डैश हमें लेना है 29 डिग्री क्योंकि वाई 58 है उसका हाफ 29 आएगा, इसलिए वाई डैश हमें 29 डिग्री ले लेना है। सेम पहला जो ट्रायंगल हमने कंस्ट्रक्ट किया है सेम वैसा ही यहाँ पे भी कंस्ट्रक्ट कर लेना है। हमें पहले बेस लाइन 10.5 सेंटीमीटर दी लेनी है क्योंकि पेरीमीटर हमें 10.5 सेंटीमीटर दी गई है। तो चलो बेस लाइन ड्रॉ कर लेते हैं पहले 10.5 सेंटीमीटर। पहला जो पॉइंट आएगा जीरो के वहाँ और दूसरा पॉइंट आएगा 10 के बाद 5 नंबर की जो लाइन है वहाँ पर। ओके, दिख रहा है ना आपको। और ये दोनों पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस हो गया हमारा 10.5। ये हमारा वाई डैश पॉइंट और ये हमारा एक्स डैश पॉइंट। अभी वाई डैश एंगल हमें 29 लेना है, 29 डिग्री। 29 कैसे मेजर करोगे? अभी इस साइड से आप एंगल मेजर करना स्टार्ट करोगे, 29 मीन्स 30 को एक लाइन कम, 30 को एक लाइन कम, यहाँ पे आप मार्क कर लो पहले। ओके, ये वाई एंगल 29 डिग्री मार्क हो गया। अभी एक्स एंगल हमें 23 डिग्री मार्क कर लेना है।
ट्वेंटी थ्री कहाँ पे आएगा? ट्वेंटी के बाद थर्ड नंबर की जो लाइन है वहाँ पर। ये दोनों पॉइंट जोड़ लिए, हमें जेड पॉइंट मिल गया। दोनों एंगल का इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो है वो जेड पॉइंट हमें मिल गया। अभी इस सेगमेंट पर और इस सेगमेंट पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। इस सेगमेंट पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के करने के लिए हम इस सेगमेंट का हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस कंपास में लेंगे और दोनों साइड में आर्क ड्रॉ करेंगे। इस सेगमेंट का हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस मैंने ले लिया। अभी मैं इसी सेगमेंट के दोनों साइड में आर्क ड्रॉ करूँगी। उसके बाद मैं जेड पॉइंट पे कंपास का टिप रखकर दोनों साइड में आर्क ड्रॉ करूँगी। दोनों आर्क के इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो है वो जोड़ लेना है। अभी ये परपेंडिकुलर इस बेसलाइन को जहाँ पे टच हो रहा है वो हमारा वाई पॉइंट मिल गया। जेड से लेकर वहाँ तक आप लाइन ड्रॉ कर सकते हो। ओके, ये हमारा वाई पॉइंट। अभी इस, इस सेगमेंट पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, ये भी हाफ से ज़्यादा डिस्टेंस है। एक्स डैश पॉइंट पर मैंने कंपास का टिप रखा इस साइड में और इस साइड में आर्क ड्रॉ की। ओके, जेड पॉइंट पे भी कंपास का टिप रखा, दोनों साइड में आर्क ड्रॉ की। ओके, दोनों आर्क के इंटरसेक्टिंग पॉइंट जोड़ लो। ये हमारे एक्स पॉइंट मिल गया। तो अभी एक्स से लेकर जेड तक ये सेगमेंट ड्रॉ कर लो। ये एंगल हमारा 58 डिग्री और ये एंगल हमारा 46 डिग्री मिल गया। और ये दोनों कॉन्ग्रुएंट्स है, ये दोनों भी कॉन्ग्रुएंट्स हो गए क्योंकि इस पे हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया है। ओके, ये हमारे ट्रायंगल की वन साइड, ये सेकेंड नंबर साइड है और, और ये थर्ड वन साइड हमारे ट्रायंगल की। हमारा X X X Y Z ये ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट हो गया है ना स्टूडेंट्स। इजी। नंबर थ्री है construct triangle L M N in which angle M equal to sixty degree, angle N equal to eighty degree.
And L M plus M N plus N L equal to 11 centimetre. तो दी गई इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे रफ फिगर ड्रॉ की है। रफ फिगर कैसे ड्रॉ की जाती है ये मैंने पहले और सेकंड क्वेश्चन में आपको बताया है। वैसे ही यहाँ पे भी आपको रफ फिगर ड्रॉ कर लेनी है। यहाँ पे तीनों एंगल की एडिशन 11 सेंटीमीटर दिया है तो हम बेस लाइन 11 सेंटीमीटर ले लेंगे। उसके बाद में बेस लाइन के जो दो पॉइंट है वो एंगल के ही पॉइंट होने चाहिए, पर वो डैश में होने चाहिए। ये एम डैश पॉइंट और ये एन डैश पॉइंट। ओके, अभी ये एम डैश लिया है तो एम डैश पॉइंट के साइड का जो पॉइंट रहेगा वो ट्रायंगल का एम पॉइंट रहेगा, एन डैश पॉइंट के साइड का जो पॉइंट रहेगा वो ट्रायंगल का एन पॉइंट रहेगा। ओके, अभी देखो एन एंगल 80 डिग्री है, इसलिए एन डैश एंगल जो है वो हमें उसका हाफ 40 डिग्री लेना है। एम एंगल 60 डिग्री है, इसलिए उसका हाफ एम डैश एंगल हमें 30 डिग्री ले लेना है। ओके, ये दोनों एंगल ड्रॉ होने के बाद इन दोनों एंगल का जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिलेगा यहाँ पे वो हमारा ट्रायंगल का एल पॉइंट रहेगा। उसके बाद में एम डैश एल इस सेगमेंट पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। ये सेगमेंट परपेंडिकुलर ड्रॉ होने के बाद इस एल एन डैश जो सेगमेंट है उस पर भी परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेना है। ये दोनों परपेंडिकुलर ड्रॉ होने के बाद ये दोनों परपेंडिकुलर बेसलाइन को जहाँ पे टच हो रहे हैं ना, इस साइड में परपेंडिकुलर बेसलाइन को जहाँ पे टच हो रहा है वो एम पॉइंट, और एन डैश साइड में परपेंडिकुलर बेसलाइन को जहाँ पे टच हो रहा है वो हमारा एन पॉइंट। उसके बाद में एल एम और एल एन ये पॉइंट जोड़ लेने हैं तो हो गया हमारा ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट। सेम ऐसे ही हमें फेयर फिगर में भी ड्रॉ कर लेना है। पहले हम बेस लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। उसके बाद में ये परपेंडिकुलर ड्रॉ होने के बाद ये एम पॉइंट, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ होने के बाद ये हमारा एन पॉइंट आ गया। ओके, और ये 60 डिग्री का हाफ, ये 40 डिग्री और इसका हाफ ये 30 डिग्री हो गया हमारा triangle construct, triangle L M N.
Thanks for watching video. इयत्ता नववीच्या Marathi Semi आणि इंग्रजी या माध्यमांच्या सर्व विषयांच्या स्वाध्यायाच्या नवनवीन व्हिडिओसाठी चॅनलला सबस्क्राईब नक्की करा, व्हिडिओला लाईक करा, कमेंट करा आणि वर्गमित्रांना शेअर करा.